Hello friends, is Dr. Mayank here. Welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम देखेंगे क्लिनिकल केस के बारे में जिसमें जो Goat है उसका टीट टीयर कर गया था, तो उसके कारण उसमें किसी भी तरह का बैक्टीरियल इन्फेक्शन ना हो या एब्सिस ना बने, इसके लिए हमें एंटीबायोटिक ट्रीटमेंट करना था जिसे हमें आईएम लगाना था। तो इस केस में हम आईएम लगाना सीख जाएँगे, उसके लिए क्या प्रिकॉशंस रखने हैं। तो आप इस पिक्चर में देखें आईएम रीजन नेक रीजन पे है और सबकट का मतलब होता है सबक्यूटेनियस। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं जो नर्व पाथवे जो रेड कलर से है वहाँ पे आपको कभी भी इंजेक्शन नहीं लगानी है, बल्कि आपको प्रेफर साइट होना चाहिए आपकी नेक रीजन। तो देखते हैं ये केस क्या था। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो इसका जो टीट था उसके अंदर मिल्क भर गया था, स्वेलिंग थी, तो सबसे पहले इसका मिल्क ड्रेन किया गया। आप देख रहे हैं एक वाइट कलर की जो ट्यूब है उसके टीट के अंदर इंसर्ट की गई और उसके बाद डिसइंफेक्ट करके, और ताकि जब उसका पूरा का पूरा जो मिल्क ड्रेन आउट हो गया उसके बाद उस पर्टिकुलर जगह को सूचर किया गया। सूचर करने के बाद उसे डिसइंफेक्ट किया गया, टिंचर ऑफ आयोडीन लगाया गया। एंड that part वो अभी हमारे इस वीडियो कंटेंट में नहीं है। इसमें हम मेनली जानेंगे कि आईएम कैसे करना है। तो आईएम के लिए हमारे प्रोफेसर ने बताया कि हमेशा हमें जो आईएम करेंगे तो वर्टिब्रे के ऊपर एकदम मिड ऑफ the neck में आपको करना है, जहाँ पे मसल्स होती हैं, एकदम परपेंडिकुलर डायरेक्शन में आपकी प्रिकॉशंस रखनी है आपको। तो इसके लिए हमने नेक के एक साइड में एंटीबायोटिक लगाया है और दूसरी तरफ पे हमने पेन किलर दिया तरह, ताकि जो मेलॉक्सिकेम है, ताकि इसे किसी भी तरह का पेन फील ना हो, जो एक एनाल्जेसिक है। सो ये देख रहे हैं एक साइड पे लग गया, फिर उसके बाद हम दूसरे साइड पे, सेकेंड साइड पे इसी तरह से हम आईएम करेंगे। हाँ, इसमें आप थोड़ा देखेंगे कि ये जो आईएम की जो पोजीशन थी ये इन्होंने थोड़ा सा इंजेक्शन टिल्ट कर दिया था, that should not be done. ये एक ठीक है, तब भी आईएम के अंदर जा रहा है क्योंकि ये निडल काफ़ी अंदर तक इंसर्ट हुई थी। Thanks for watching.